नमस्कार मैं हूँ आपके साथ जोती का नौजिया आई रुक करते हैं फड़ाफट खबरों की ओर उज्जैन के महाकाल मंदिर में नाग पंचनी की तैयारियां लगवग पूरी हो गए साल में एक बार खुलने वाले नाग चंग्रेशुर के दर्शन के लिए मंदिर के पड़ो दिये गए बतों को दर्शन सुलब और खुशासन में इसके लिए खास इंतिजाम के थी अलकाइदा के उचदिकारियों में सेफ अलदेल का नाम चर्चा में अल अदेल, अलकाइदा के संसापक सदस्यों में से एक है और संतिमिस की चूती भी बोलती है अल अदेल को उसामा बिन लादेन और अल जवाहिरी का करीवी भी माना जाता है राजसरकार ने इलाहबाद हाई कोट में 306 और लखनाओ खंडपीट में 220 ने सरकारी वकील लियूप किये हैं महीं पिछली सरकार की कारकार में लियूप दूवे करीव 900 वकील अटाए गए पुलिस प्रवक्ता ने जानकारी दी है कि 2017 में दुशकर्ण केस की जाच लगने वाला औसत समय 435 दिन था जून 2022 तक या औसत समय खट लिया है राश्टपदी द्रौपदी मुर्मू पर टिपड़ी को लेगा राजसबा में कॉंग्रेस अध्यक सोनिया गांधी के खिलाफ टिपड़ीयों को सबपती एमट्वेक्या नाइडू ने गारवाई से अटा दिया जो पक्ष के नेता मलिकार जुन खरगे ने पत्र लिक कर कहा था सोनिया राजसबा की सदस से नहीं है ऐसे में चिप्डिया हटाएं क्या आमिर खान जो शोर से लाजसिंग चठा के प्रोमोशन ने जुटे हुए हैं वहाँ लोगों स्यापीर कर रहे हैं कि वे इस फिल्म को बाइकॉट ना करे आमिर खान ने फिल्म के प्रोमोशन के दोरान मीधिया से बातचीत की और अपनी फिल्म में किये गए बदलाव के बारे में बताया आमिर खान ने कहा फिल्म की स्काउट स्क्रीनिंग भी बदलाव किया गया है सामोहिक विनामश के हतियारों पर पुरी तरह रोक और इनके वित पोशर पर सजा के प्राअदान काले बिदेयक उस्तंसदने सुबार को मपलाव मन्यूरी दी मुख्यमंत्री योग्या अदितनाथ ने कहा कि इस बार प्रदेश में कम बारिश हुई है फिर वे किस्तानों का नुक्सान नहीं होने दिया जाएगा उन्होंने सबी जिलों में बारिश और वो आई कि सतर समिक्षा के निर्देश दिये मुख्यमंत्री योग्या अदितनाथ 3 अगस्त को 122 करोड रुपे की परियोशना का लोकारपन वशिलन नियास करेंगे 25 गाडियों 10 इलेक्ट्रिक बसो और दो इट ट्यूडिस्ट बसो को हरी जंडी दिखाकर रवाना करेंगे कोलंबिया में आयोजे जूनियर वर्ड चैंपियंशिप में भारते चीम ने फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया है मिक्स रेलेस परदा में मेरेट की एंफिलेट रुबल चौबरी ने शांदार प्रदशन करते वे चीम की जीत में एहम भूमी का लिभाई मिक्स टीम ने 3962 मिनट में दौर पूरी करते वे प्रदशन में स्थान पाया के नमूने जाज में मानक के विपरीद पाये गए एडियम पोर्ट ने कंपनी पर बड़ी कारवाई की है स्थ्यालावा विक्टोरिया फोर्ट प्राइवेट लिमिटेड कंपनी से ताल के लिए नमूने भी फेल पाये गए है इन दोनों कंपनी पर एडियम पोट ने 15 लाख उस्पाइग जिर्वाना लगाया है उत्रागंड के पहाड इलाकों में हो रही बारिश का असर मैदानी इलाकों में भी दिक्रहाई लगतार बारिश होने से मैदानी इलाकों में गंगावा आने नदियों का जलिस्तर बंडे लगाया जिससे चलते लोगों को कई जगा परिशानी उठानी पड़ रही है रामबन जिले के गुल इलागे में पुलिस चौकी की बाहरी विवार के पास ब्रेडेड हमला हुआ, जमुकश्मीर पुलिस ने मामला दर्च कर जाज शुरू कर दी है मामसून की बारी से रियास्ती जिले में धूडू ग्लॉक के बासा गाउ में भूस खलन से 30 मकान जमी दोस हो गए पहाट पर जरारिक देख गाउं को पहले ही खाली करवा लिया गया ग्रामीर ठोड़ा बहुत सामान ही साथ लिजा सके वही खराब मौसम में अमर्नाथ यात्रा को सुबार पहले गाम और बार्टाल दोनों रूट से सिगित कर दिया गया कॉंग्रेस के बागी विदायक कुलदेव विश्णोही चार अगस्त को भाशपर में शामिल हो सकते हैं उन्होंने ट्विट कर इसके संके दिये हैं उन्होंने ट्विट किया कि घायल तो यहाँ पर परिता है मगर जो फिर से उड़ सका वही जिल्दा है इस स्पेन में मौजूर पंजाबी लोगों के अधिकार के लिए काम करने वाली सत्रिकार करता अमरीक सिंग ने फिछले दो तशकों में यूरोप में तशकरी का शिकार होई इस सौसे अधिक पंजाबी मनलाओं को बचाया है उनका खहना है कि पंजाब की कई युत्तियां अपने परिवार की सदस्यों के बिला भी अक्सर बहतर जिल्दिगी की तलाश यूरोप आ रही है हर्याना के बोयरोजगार युवाओं के लिए खुश्खबरी है दमकल विभाग में 998 नैपत स्रजित करने को सरकार ने सुरकरती दे दी है मैं पदो पर जल्द भर्टी होगी ओपरेटर कम चालक से लेकर फायर अधिकारियों के इन पदो की भर्टी प्रकरिया हर्याना लोग सेवा आयोग और हर्याना करबचारी चैन आयोग शुरू करेगा बगेल ने कहा कि अस्पस्टे की जो लोग केंद्र के खिलाब बोलेंगे उन्हें कारवाई का सामना करना पड़ेगा आप इसके उधारन देख सकते हैं जबद्पूर के न्यू लाइफ मर्टी स्पस्लिटी हॉस्पिटल में सोंबार को हुए भीशन अगनी कान मामले में हॉस्पिटल की मैनेजर राम सोनी को गिरभतार कर लिया गया जबके अस्पिताल के डिरेक्टर के खिलाब गैर इरागतन हंत्या का मामला दर्ज किया गया भारती मौसम विभाग ने माहसून के दूसरे भाग को लेकर नई जानकारी दी है मौसम विभाग के अनुवान के अनुसार जुलाई की तरह अगस्त और सितंबर में भी भारी बारिश होनी क्या आता है इन खबरों में बस इतना ही धन्यवाद